हेलो फ्रेंड्स, मोस्ट वेलकम, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। आप सभी के बीच मैं बहुत दिनों के बाद एक नए वीडियो के साथ प्रस्तुत हो रहा हूँ। बीच में काफ़ी बिजी शेड्यूल होने की वजह से मैं थोड़ा सा वीडियो नहीं बना पाया, इसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। आज एक केस के माध्यम से मैं आपको एक सिस्ट का एक केस बताऊंगा, उसके माध्यम से मैं इसके बारे में कुछ चर्चा करूंगा आपसे। आइए फ्रेंड्स, मैं Dr Dhananjay Singh आपसे शेयर करता हूं एक सिस्ट का केस। जैसा कि आप अभी देख रहे हैं, ये जो सोनोग्राफी की गई है, ये सोनोग्राफी जब की गई है तो उन्हें सिस्ट था और दो महीने के इलाज के बाद ये जो दूसरी सोनोग्राफी है उसमें सिस्ट गायब हो गया। कहने का मतलब यह है कि जो उनके अंदर ओवरी में सिस्ट था वो homeopathic treatment से, बहुत ही सरल ट्रीटमेंट है ये, बहुत ही इजी ट्रीटमेंट है। जैसा कि आप सब जानते हैं, मेरे इतने सारे वीडियो हैं ovarian cyst पे, मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, आप उसमें देख सकते हैं कि सिस्ट कैसे होते हैं, कैसे बनते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, ये हार्मफुल होते हैं या नहीं होते हैं, ये सब चर्चाएं मैंने अपने उस ovarian cyst वाले वीडियो में बता चुके हैं हम आपको। अब आइए हम इस केस को देखते हैं। तो ये जो दोनों सोनोग्राफी आपके पास है, इसमें एक में है और एक में ovarian cyst ख़त्म हो चुका है। ये महिला है, मेरे पास आती हैं और ये कहती हैं कि मेरे पेट के निचले हिस्से में बहुत दर्द होता है और जब इनको मेंसेज आते हैं तो क्लॉटिंग क्लॉटिंग ब्लीडिंग होती है और बहुत ही पेनफुल ब्लीडिंग होती है। उस समय घर का सारा काम धाम एकदम ठप हो जाता है, मैं लेटी रह जाती हूँ। कोई उस समय हल्का सा भी कोई आवाज़ करता है, शोरगुल करता है तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं होता है। मैं एकदम शांत कमरे में लेटी रहना पसंद करती हूँ। लेकिन डॉक्टर साहब दिमाग में कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं रहता है कि ये काम पड़ा है, ये काम पड़ा है, हमें काम करना है। या कि कोई भी घटना गांव में घटती, इधर उधर घटती है तो मैं वहाँ जान जाती नहीं हूँ और मैं उस घटना को सुनना भी पसंद नहीं करती हूँ। मुझे डर लगता है। अपने बच्चों की चिंता, अपने हस्बैंड की चिंता इनको लगातार बनी रहती है। अगर घर में बच्चे बीमार हो जाते हैं या इनके हस्बैंड बीमार हो जाते हैं तो ये अपना दुख तकलीफ छोड़ के पहले उनके लिए भागती हैं, क्योंकि सबका ट्रीटमेंट मेरे पास चलता है तो ये सबके लिए बहुत ही कॉशस हैं। इतनी कॉशियस है, मैं आपसे बताऊं कि एक डॉक्टर साहब मेरा दवा छोड़ दीजिए, पहले पहले इनका दीजिए। तो इनकी दवा निकलती है आर्सेनिक। मैंने इनको आर्सेनिक थर्टी टू हंड्रेड वन एम तक मैंने दिया और इनके जो इरेगुलर पीरियड थे पहले रेगुलर हुए। रेगुलर होने के बाद इनकी जो ब्लीडिंग क्लॉटिंग आती थी वो बंद हुए, पेन इनके ख़त्म हुए। दर्द ख़त्म होने के बाद जब ये दो ढाई महीने बाद फिर से सोनोग्राफी कराती हैं तो इसमें पाती हैं कि ये ये ख़त्म हो चुका है सिस्ट। तो फ्रेंड्स, मेरा ये वीडियो बनाने का यही मकसद है कि जो मेरे व्यूअर हैं, जो इस वीडियो को देख रहे हैं, वो ये अच्छी तरह से समझ लें कि ऑपरेशन की आवश्यकता नहीं पड़ती है। सिस्ट कितना भी बड़ा हो जाए ओवरी में, आप homeopathic treatment लीजिए। अपने अगल बगल जो एक वेल एजुकेटेड डॉक्टर हैं, एक अच्छे से, जैसे मैंने अपने वीडियो में बता के रखा है कि जो आपके सिम्टम को रिपर्टराइज के माध्यम से इंडिविजुअलाइज आपकी मेडिसिन निकाल सकें, उस टेक्निक से अगर आपको दवा वो दे रहे हैं तो आप पूर्णतः ठीक हो जाएंगे। फ्रेंड्स, एक बात ध्यान देने योग्य ये है कि किसी भी प्रॉब्लम की एक दवा नहीं होती है। जैसे मैंने ovarian cyst में जो दवा बताई है वो कुछ और दवा है। आज की जो ये ओवरी का केस है इसमें आर्सेनिक मैंने बताया कि आर्सेनिक से ये पेशेंट ठीक हुई थी, बेलाडोना से ठीक हो सकती है, कैलकेरिया कार्ब से ठीक हो सकती है, लैकेसिस से ठीक हो, ठीक हो सकती है, किसी भी होम्योपैथिक मेडिसिन से ठीक हो सकती है। अगर उस दवा से उस सिम्टम को पूरा मैच किया जा रहा है, यानी कि जो हमारे अंदर इन जो उस पेशेंट के अंदर जो सिम्टम है उस दवा से मैच कर रहे हैं तो वो दवा उसमें काम आएगी। अगर नहीं सिमिलिमम मैच है तो कभी भी वो दवा नहीं काम आएगी। वीडियो में जो दवा बताई जा रही है ये जरूरी नहीं कि ये दवा आपके काम करेगी। आपका केस हमें लेना पड़ता है। बहुत से लोग फ़ोन करते हैं कि डॉक्टर साहब दवा बता दीजिए। अरे ऐसे कैसे दवा आपको हम बता सकते हैं भाई? आपके जब तक केस पूरे हम लेंगे नहीं, आपकी हिस्ट्री नहीं लेंगे नहीं, रिपर्टराइज नहीं करेंगे, उसको सिमिलिमम नहीं करेंगे, जब तक उस सिस्टम में कंप्यूटर में जब तक कि आपका आपकी दवा नहीं आएगी हम कैसे दवा बता सकते हैं? आप आपकी दवा अलग होगी, दूसरे को अगर ये सिस्ट है ovarian cyst उसकी दवा अलग हो सकती है। सबकी दवा अलग अलग होती है होम्योपैथी में। बहुत से लोग फ़ोन करते हैं, बहुत से फ़ोन कॉल्स आते हैं, डॉक्टर साहब दवा बता दीजिए। तो भाई ये कोई वो चीज़ तो है नहीं कि हाँ हमारे पास रखा हुआ हम आपको फट से दे दें। ऐसे ऐसे होम्योपैथी नहीं है, ऐसे में आप ठीक नहीं हो पाएंगे। फिर उसके बाद हम लोग मेहनत करते हैं, आपको कई बार हमसे बातचीत करनी पड़ती है, फ़ोन आपके आते हैं, हम उसके जवाब देते हैं। अपने बहुत से बिजी शेड्यूल से समय निकाल के हमें आपको देखना है और हम पूर्ण ईमानदारी से आपको देखते हैं। तो जब हम फीस की बात करते हैं तो लोग कहते हैं डॉक्टर साहब फीस लेते हैं क्या आप? आप ही बताइए कि मतलब आपको अगर हम बिना फीस के देखेंगे तो आप कितना हम पे विश्वास करेंगे? आपको लगेगा डॉक्टर साहब डॉक्टर तो पैसा ही नहीं ले रहा है, अरे ये क्या देखता होगा यार, ये तो ऐसा ही बस है। आप अगर फीस देंगे तो आपको खुद बिलीव होगा कि हाँ हम एक अच्छे डॉक्टर से इलाज करा रहे हैं। तो अगर आपको हमसे ट्रीटमेंट लेना है तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं और इस पर कॉल कर सकते हैं। और आने वाले समय में आपको फिर से दोबारा रीअपियर नहीं होंगे, क्योंकि एक लाइन में आप ये समझ लीजिए, ये आप भूल जाइए कि ये होता कैसे है, क्यों हो गया, ये तो बात की बात है, ये मैंने दूसरे वीडियो में बता चुका है। मैं आपको एक लाइन बता दूं कि अगर आपको ओवरी में सिस्ट है यानी गांठ है, चाहे वो किसी प्रकार का ओवरी हो और किसी प्रकार का सिस्ट हो, चाहे वो डर्माइड सिस्ट हो, चाहे हेमोरेजिक सिस्ट हो, चाहे चॉकलेटी सिस्ट हो, चाहे फोलिकुल फॉलिकुलर सिस्ट हो, कोई भी ये आपके अंडे को गर्भाशय में आने से रोक देगा, यानी आप लाइफ में कंसीव कभी नहीं हो पाएंगी। तो इस बात को हम अपने मस्तिष्क में बैठा लें कि अगर सिस्ट नहीं ख़त्म हुआ तो हम माँ नहीं बन सकती हैं, हम मतलब एक नए एक बच्चे को जन्म नहीं दे सकते हैं। अगर आपको सिस्ट है तो पहले वो सिस्ट का निकलना ज़रूरी है। तो आज की वीडियो में सिर्फ मैं आपको जागरूक करने के लिए ये वीडियो बनाया हूँ, सिर्फ आपके नॉलेज के लिए वीडियो बनाया हूँ कि होम्योपैथिक मेडिसिन से आपके सिस्ट गल जाते हैं। जो मैंने ovarian cyst का वो वीडियो बनाया है उसमें भी मैंने एक केस आपको बता रखा है कि ओवरी के जो सिस्ट थे उनके अंदर वो कैसे ख़त्म हुए, और इस जो वीडियो अभी जो आप देख रहे हैं इसमें भी ओवरी सिस्ट आपके सामने यूएसजी में दिखा दिखा रहा है, एकदम ख़त्म हो गया और अब वो महिला आती हैं एकदम मस्त हेल्दी हैं। तो फ्रेंड्स बहुत बहुत धन्यवाद आपको, आप बने रहें हमारे साथ। अब आगे की वीडियो में हम और केस के साथ आपके बीच उपस्थित होंगे। थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार।